दोस्तों आपका स्वागत है इस एडुकेशनल चैनल पे इस चैनल पे प्रीवियस एर के कुश्चन पेपर्स में अल्रेडी प्रवाइड करा चुका हूँ चाहें आप किसी भी बोर्ड से बिलोंग करते हो वो मैटर नहीं करदा साथी साथ अभी जो पेपर्स आपके हुए हैं उनको भी मैं प्रोवाइड करा रहा हूँ और अगर आपको वीडियो की स्पीड ज्यादा लगती है तो वीडियो को पॉस करके कुश्चन को आराम से पढ़ें और उसका सोलुशन सोचें या फिर अगर आपको पता है तो ठीक है अधरवाइज आप नेक्स कोश्चन पे मूव करें वीडियो को पॉस करकर के आप आराम से पूरा कोश्चन पेपर देखें और अगर आपको इसका सोलुशन चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके बोर्ड की आपके क्लास की प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है चाहें आप किसी भी बोर्ड में हो चाहें आप यूपी बोर्ड में हो एमपी बोर्ड में हो रास्थान बोर्ड में हो CBSC board में हो ICSC board में हो गुजरात board में हो बिहार board में हो आप किसी भी board में हो सभी boards के मैंने playlist description box में दे दी है class wise 10th की अलग है और 12th की अलग है board का नाम के साथ में तो उस playlist को जब आप खोलेंगे तो वहापे आपको सारे के सारे question paper पर और उनके solutions भी मिल जाएंगे और कोई question paper या solution आपको नहीं मिलता तो आप मुझे comment करके आराम से बता सकते हैं मैं उसका solution और उस question paper को provide करने की पूरी-पूरी कोशिश करूँगा मेरे चैनल पर हर comment का answer जरूर दिया जाता है तो comment करने में आप हिच-किचाय मत और जैसे वीडियो आप देखते हैं तो like का button प्रेस करना भी ना भूले इसके बाद मैं बतायता हूँ आपको जो ये question paper है इसको मैं discuss नहीं करूँगा कि इसका ये question number 1 में ये बताया गया question number 2 में ये बताया गया ऐसा कुछ भी discuss नहीं करूँगा क्योंकि जितना मैं discuss करूँगा उतना ही ये वीडियो लेंदी हो जाएगा इसलिए बोल रहा हूँ वीडियो की speed ज्यादा लगे तो वीडियो को pause करके देख ले हाँ इस वीडियो में कुछ important बाते बताऊंगा जो आपके question paper और आपके exam से रिलेट होंगी तो आप सुनना चाहें तो उसको ध्यान से सुन लें जो previous year के question paper है उनको solve करने का फायदा ये होता है जो students जैसे ही board class में आते हैं तो उनको question paper का pattern पता नहीं होता तो वो इस question paper को देख करके patterns का पता कर सकते हैं कि कैसे questions आते हैं हमारे प्लस अगर आपने 4-5 साल के question paper को solve कर दिया तो आप समझे कि आपने मतलब अपनी examination की बहुत बढ़ियां तयारी कर ली और फिर आप इन question paper को लीजिए previous year के 2-3-4 साल के question papers को लीजिए और उनको निर्धारित समय में जो समय में question paper आपको दिया क्या है तीन घंटे का है या सवा घंटे का है या डेड़ घंटे का है जो भी जैसे मैं बता रहा हूँ एक example दे रहा हूँ ऐसे तो generally तीन घंटे का यह paper होता है तो तीन घंटे का जो paper है उसको तीन घंटे में ही खुद घर पे पहले याद करिए सब कुछ पहले जब आप syllabus complete कर लेते उसके बाद इन question papers को solve करने की कोशिस कीजी अगर आप तीन घंटे में इस question paper के सारे questions को solve कर देते हैं तो आप मानिए 200% आप exam के लिए perfect prepare हैं यह मेरा दावा है आपके साथ बता रहा हूं मैं क्योंकि इन rules को follow करके बहुत सारे students के अच्छे number आए हैं उन्होंने मुझे comment के थुरू बताया भी है दूसरी बात बता दूँ जब आप question paper exam में attempt करेंगे तो उसमें कवे भी कोई भी question छोड़ना नहीं चाहें आपको आता हो या फिर नहीं आता हो क्यों बता रहा हूं मैं ऐसा क्योंकि देखिए अगर आप question छोड़ देंगे attempt नहीं करेंगे तो आपको उस question marks उहाँ पे question में zero marks ही मिलने हैं लेकिन अगर आपने उसको attempt कर दिया suppose करिए कि उसमें से कुछ भी थोड़ा बहुत match हो गया या फिर गलती से examiner ने उसमें आपको marks दे दी तो आपके लिए benefit होगा प्लस अगर आप question paper attempt करते हैं और कुछ student ऐसे होते हैं जो passing marks आते आते रुख जाते हैं या अटक जाते हैं बोलते हैं बिल्कुल passing marks के end पे आके अटक जाते हैं तो वहाँ पर उनको grace mark की ज़रूत पड़ती है जो grace mark कैसे मिलेंगे जब तक आप कोई question paper attempt नहीं करेंगे चाहें वह गलत हो grace mark देने के लिए examiner को कोई ना कोई question जो है attempt को ही वह पकड़ता है उसी में वह answer दे सकता है आपको marks दे सकता है तो आप चाहें answer गलत लिखें कोई दिक्कत नहीं है diagram बनाएं उसे रिलिट formula है formula बत समझा दी अपने समझा दी उस पेपर में उस question में तो आपको marks मिलना है पका मेरी guarantee है क्योंकि examination में linear marking होती है बहुत linear marking होती है मतलब आपकी mask को चुराया नहीं जाता है ठीक है और दूसरी बात मैं एक और बता दूँ आपको जब आप इन question paper को देखते हैं या फिर वीडियो को देखते हैं तो कभी कभी क्या होता है आपको दिक्कत यह होती है कि वीडियो साफ नहीं दिखाई देता है बोलते है जो paper है नो वो दिखाई नहीं दे रहा है उसके print साफ नहीं दिखाई दे रही तो मैं आपको बता दूँ पेपर का print बिल्कुल साफ है SD print में ह देख़े पेपर जो आप देखते हैं या फिर आप यूट्उटूब चलाते हैं तो आपके मॉबाइल पे जो YouTube चल रहा है, वो YouTube कितने पिक्सल का सपोर्ट करता है, वो बहुत important होता है, यानि कि जितना अच्छा mobile होगा, उतनी अच्छी वीडियो quality मिलेगी, अब ये वीडियो quality सेट कहां से होती है तो मैं बतायता हूँ, आप जैसे भी कोई वीडियो को play करते हैं, तो उसको play करत ही, देखेंगे आपके सामने वीडियो play हो गया, YouTube का कोई भी वीडियो, मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि आप exam paper की बात कर रहा हूँ, किसी भी वीडियो को play करिए आप, और उसको आपको SD में देखना है, यानि बिलकुत साफ साफ देखना है, तो जैसे आप वीडियो को play करें के देखेंगे तो आप रहत कॉर्णर में वीडियो के चार कोनी होते हैं, तो रहत कॉर्नर में ऊपर वाला, ऊपर वाला जो कोना है, राइट साइड में, उहां पे देखेंगे चोTV चोटे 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 तीन डॉट बनें गा малень टीन विन्दू बनेंगे वाइट कलर करें डॉट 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 दॉट डॉट जॉट टॉट पर किलिक करिए ऑन किसी वीडियो को पले करीज़ा शॉप कर को ल performances जाता है उसी YouTube पर खुलेगा आपके तो आप जैसी को